और जगजनिमा जगदंबा के चर्णों में नमन करते हुए गुरु काश्री गाठ अरिद्वार से मैं नरसिंगानद गिरी मेरे साथ है स्वामी अम्रतानें जी, स्वामी ललितानें जी, मामनलेश्वर अनपूर्णा भारती जी महाराज मामनलेश्वर, सिवानद आचारे जी, बल्रामुनी जी, अधीर कौसिक जी, हमारे स्वामी जी साथ है और हमारे आत्मनल भारती जी महाराज हम लोग जो काली चरण महाराज की गिरफतारी हुई है अन्यायपूर्ण तरीके से उसकी पूर्ण भरततां करते हैं कांग्रेस की सरकार जो रायपूर में है बहुत ही निरलजता पूरवक काम किया है उन्होंने और हम कहना चाहते हैं, हमने यह तैय किया था कि गांधी के बारे में नहीं बोलेंगे लेकिन आज मजबूरी है कहना कि गांधी नाम की गंदगी के कारण आज काली चरण माराज को जिन्होंने गिरफतार किया है, माओ और मादेव उनका समूल विनास करेंगे गांधी के बारे में काली चरण जी माराज ने जो कहा हम सत प्रतिसत उस से सहमत हैं और हर परिस्टितियों में काली चरण जी माराज के साथ है बहुत हम आसा करते हैं कि जल्दी से जल्दी उनकी जमानत हो जाएगी और वो बाहर आ जाएगे लेकिन यदि उनकी जमानत में देरी की गई तो हम सारे लोग स्विम जाकर चाहे हमें अपने निर्दारित कारेकरम आगे के लिए टालने पड़े लेकिन हम सारे के सारे लोग श्रम जाकर काली चरणजी महराज के लिए संगर्ज करेंगे और 36 गड़ के मुक्चे मंत्री के आवास पर जाकर आमरंवंसन करेंगे यदि उनकी जमानत में देर की गई तो मैं सभी संतों से कहना चाहता हूँ मैं सभी बत्तों से कहना चाहता हूँ, सभी सनातन के मानने वालों से कहना चाहता हूँ, काली चरणजी महराज का साथ दीजिए, हर उस व्यक्ति का साथ दीजिए तो धरम के लिए लड़ रहा है, यदि आप धरम के लिए लड़ने वालों का साथ नहीं देंगे, तो कोई अफ हर हर बहादेव हर हर बहादेव